मैं क्रिप्टो करेंसी के विषय में आप सभी को बता रहा था। क्रिप्टो क्रिप्टो करेंसी में सरकार ने जो किया क्या है, क्रिप्टो करेंसी को सरकार रेगुलराइज कर दी है, इस जो इस बजट में लेकर के आ गई है। लेकिन आपको जान करके ताजुब होगा कि सरकार ने इसको लीगलाइज नहीं किया, इसके लिए कोई बिल नहीं बनाया, इसके लिए कोई कानून नहीं बनाया। सीधा सीधी सरकार जो है लोगों से इस पर टैक्स लेना चाहती है। ये सही नहीं है कि अब मान लीजिए कि हमारे वैलेट में अगर कोई प्रॉब्लम आ गया, हमारा और ऑनलाइन कंपनी के बीच में कोई अगर ट्रांजैक्शन को लेकर के दिक्कत आई, तो उसकी सुरक्षा आप नहीं करेंगे, उसकी सुरक्षा से आप भाग रहे हैं और आप हमारे से टैक्स लेने के लिए आ गए कि आप हमसे बारह परसेंट में टैक्स ले लूंगा। मैं आप सभी को बता देता हूं, इस पूरे बजट में अगर सबसे कोई सरकार ने खराब काम करने का काम किया है वो है क्रिप्टो करेंसी, जहां सरकार इसको लीगलाइज ना करके और टैक्स लेने के चक्कर में पड़ी हुई है। केवल और केवल कर दो सरकार को, और सरकार यही समझती है यहाँ की जनता को कि केवल केवल ये लोग कर देने के लिए बने हुए हैं। क्रिप्टो करेंसी में मेरे अनुसार से सरकार को एकदम से इस, इसको खत्म करना चाहिए, इस तरह का नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि मैं बार बार कह रहा हूं कि इस पे ना सरकार कोई बिल लेके आई, ना कोई इस पे लॉ लेके आई, ना कोई मनी बिल लेकर के आई। और मनी की सुरक्षा के लिए मनी बिल ले आया जा सकता था, लेकिन सरकार मनी बिल भी लेकर नहीं आई, सरकार ने इस पर कुछ नहीं किया। तीसरा पॉइंट मैं इसी में एक आना चाहूंगा कि आरबीआई 2023 में अपनी डिजिटल करेंसी लेकर के आएगी। अब डिजिटल करेंसी अगर ब्लॉकचेन के माध्यम से जो है वो डिजिटल करेंसी है, यानी नटसेल में अगर बात किया जाए तो कहीं ना कहीं आरबीआई ये मानती है कि 2023 के बाद वो रुपए भी नहीं छापेगी। अब आपके दिमाग में पड़ेगा कि भाई क्या, क्या, क्या कहना चाहते हो वकील साहब की समझ नहीं आता है कि कह रहे हैं कि रुपए नहीं छापेगी या डिजिटल करेंसी लेकर के आरबीआई आएगी। तो मैं आपको सिंपल से एक उदाहरण से समझाना चाहता हूं। मान लीजिए कि आज आप जो है बैंक में जाते हैं, बैंक के किसी एटीएम में जाते हैं, किसी बैंक के एटीएम में जाते हैं, तो क्या होता है वहां पे आपको अपने एटीएम में आप बैलेंस चेक करेंगे तो वहां दस हजार रुपये दिखाएगा आपको। तो वो दस हजार रुपये आप चाहेंगे तो निकाल भी सकते हैं उस समय, क्योंकि जो नोट छापने का काम आरबीआई करती है वो आपके जितने पैसे एटीएम में है, जितना पैसा है उसको उतना पैसा छापने का काम करती है। लेकिन जिस समय डिजिटल करेंसी ला देगी और digital currency block chain block chain technology के माध्यम से लाएगी डिजिटल करेंसी, उस समय होगा क्या कि वो आपको बस देखने के लिए रह जाएगा। वहां से आप कुछ सोचेंगे कि हम ट्रांजैक्शन कर लें तो ट्रांजैक्शन नहीं होगा। ऑनलाइन आप शॉपिंग कर सकते हैं, ऑनलाइन सब कुछ कर सकते हैं, बट उसको आप निकाल नहीं सकते। यानी कि मोटा मोटी समझिए कि डिजिटल करेंसी लाने जा रही है 2023 तक आरबीआई सरकार। और ये समझ लीजिए कि कहीं ना कहीं जो डिजिटलाइज वर्ल्ड की तरफ, जैसे कि स्विट्जरलैंड में है, जापान में है, स्विट्जरलैंड आप जानकर के ताजुब होगा आपको कि 50 परसेंट तक वहाँ पर कैशलेस इकोनॉमी हो चुकी है वहाँ की। हम लोग भी उसी की तरफ बढ़ रहे हैं। और ये क्यों बढ़ रहे हैं? हमारे और आपके ऑनलाइन ट्रांजेक्शन की वजह से ऐसा हुआ है। क्यों? क्योंकि सरकार ने एक रिसर्च रिसर्च करा है जिसमें कि मिला है कि जितने भी ये ऑनलाइन शॉपिंग शॉपिंग्स हैं, जैसे मिंत्रा हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, अमेजन हो गया, जितने से हमने मार्केटिंग, हम इंडियंस ने 40 परसेंट मार्केटिंग की है। ऑनलाइन मार्केटिंग की वजह से सरकार ये ऐसा लाने जा रही है डिजिटल करेंसी। अब मैं दोस्तों आना चाहूंगा जी जीडीपी और जीएसटी पर। जी जीडीपी क्या होता है दोस्तों? ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोजेक्ट प्रोडक्ट, यानी कि सकल घरेलू उत्पाद। सकल घरेलू उत्पाद क्या होता है? एक तरह से ये समझिए कि किस, जैसे हम लोगों का एक बच्चे का कोई क्लास में पढ़ता है तो उसका मार्कशीट होता है, उसी तरह से एक सरकार की अर्थव्यवस्था का ये मार्कशीट है। सरकार जो कह रही है कि इकोनॉमिक ग्रोथ जो होगा वो 9.2 परसेंट तक रेट रहेगी, बढ़ने का अनुमान है। हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर और वैक्सीनेशन पे सरकार फोकस्ड है, इसलिए सरकार कह रही है कि हम लोग इस पर बहुत ज्यादा खर्च कर रहे हैं। जीएसटी कलेक्शन की बात आ जाए, GST goods and service tax सरकार का कलेक्शन जो है वो एक लाख सत एक लाख चालीस हजार करोड़ तक का रहा है। मैं बार बार वही बात कह रहा हूं कि सरकार टैक्स इतना लाद चुकी है, इतना टैक्स लादी है कि आप देखिए कि आज आम आदमी के हाथ में परचेसिंग पावर उसका नहीं है, परचेसिंग पावर लोगों को खत्म हो चुका है, छोटे बिजनेसमैन मरने के कगार पे हैं और सरकार जीएसटी से पैसे कलेक्शन कर रही है। मैं इसीलिए कह रहा हूं दोस्तों कि सरकार बजट तो लेकर के आई है, कहीं ना कहीं मुझे इस बात का दर्द है कि महंगाई से हमें कहीं कंट्रोल निजात मिलने को दिख नहीं रहा है। और देखिए सरकार ने जीएसटी में एक लाख चालीस हजार करोड़ का पिछले साल की अपेक्षा कमाए हैं ज्यादा। Indian economic growth is estimated be 9.2 upcoming financial year 2022 and 2023। अब 2022 और 2023 बजट में 80 लाख हाउसेस पीएम आवास योजना के तहत दिए जाएंगे। ये एक मार्केबल है सरकार की तरफ से, ये एक अच्छा कदम मैं मानता हूं कि कहीं ना कहीं सरकार इसमें बहुत अच्छा कदम उठाई है। और एजुकेशन पे अब आते हैं, जो सभी बच्चों के लिए है कि सभी हम लोग एजुकेशन का इंतजार रहता है कि एजुकेशन पे सरकार कितना पैसा खर्च कर रही है। तो सरकार एजुकेशन पे अपने जीडीपी का 2.3 परसेंट जो है जीडीपी का एजुकेशन पे खर्च करेगी। सरकार एक क्लास एक टीवी चैनल को बढ़ाकर 200 चैनल करने जा रही है। इसका मतलब इसका मतलब ये हुआ कि जैसे मान लीजिए पूरी भारत में एक एक वन क्लास के लिए एक टीवी चैनल है और उस पर वन क्लास का दिन रात पढ़ाया जा रहा है, वैसे ही सरकार 200 चैनल बनाएगी, अलग अलग भाषाओं में बनाएगी। और 200 भाषाओं में बनाने का फायदा ये होगा कि हर बच्चे तक असेसमेंट हो सकेगा ऑनलाइन एजुकेशन का। दूसरा चीज है कि व्यवसायिक शिक्षा के लिए सरकार डिजिटल यूनिवर्सिटीज बनाएगी, यानी कि एमबीए, बीबीए जितना भी आप ये बिजनेस का पढ़ाई करेंगे उसमें डिजिटल यूनिवर्सिटी सरकार बनाने जा रही है। दो लाख आंगनबाड़ियों आंगनबाड़ियों में सोलर एनर्जी का यूज करेगी सरकार, ये भी एक बहुत अच्छा कदम है। Record 1.045 lakh crore allocated for the education खर्च किए जाएंगे। ये मतलब कि अगर देखा जाए तो एक पिछले साल के बजट की तुलना में इस साल के बजट में ग्यारह पॉइंट जीरो पॉइंट ग्यारह पॉइंट जीरो जीरो परसेंट का वृद्धि है। ये एक अच्छा कदम है सरकार का। Universe universalization of the quality of education की बात करती है सरकार। वर्चुअल लैब खोलेगी सरकार, one class one TV channel जैसा कि मैंने पहले बताया। Skill Yuva Shakti for new India, drone as a service विकसित करने का काम करेगी सरकार। यानी कि जो हमारी जो सरकार है वो वर्चुअल लैब की बात कर रही है, कहीं ना कहीं ये अच्छा कदम है। और one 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 class one टीवी चैनल, ये भी बहुत अच्छा कदम है सरकार का। और दूसरी skilling Yuva Shakti for new India, drone as a service विकसित करने को कहा है। जो ड्रोन आप देखते होंगे तो उस ड्रोन को सरकार कह रही है कि सर्विस के रूप में हम जो है इसका विकसित करने के लिए जा रहे हैं। अब हम आते हैं रेलवेज की तरफ। अब मैं रेलवेज पे आना चाहूंगा दोस्तों। रेलवेज में जैसे मैंने बताया था कि बजट जो है अब अलग कर दिया गया है, अलग नहीं कर दिया है, एक में ही कंबाइंड कर दिया गया है। तो अब इस बजट में रेलवेज को क्या क्या दिया गया है? गति Gati Shakti enhancing railways, railways in railways face infrastructure, sorry, मतलब इसमें गति शक्ति स्कीम के तहत रेलवे के इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रक्चर को जो होगा गति दिया जाएगा। इंजन फॉर ग्रोथ, रेलवेज में क्या किया गया है, गति शक्ति स्कीम है। गति शक्ति स्कीम के तहत तीन साल में हंड्रेड कार्गो टर्मिनल्स बनाए जाएंगे। तीन, तीन सालों में 400 नई पीढ़ी की वंदे भारत बनाई जाएगी। अब वंदे भारत जो चलाई गई थी आप जानते होंगे, उस तरह के ट्रेन का विकसित लगभग 400 ट्रेनों के नई पीढ़ी के वंदे भारत एक्सप्रेस जो बनाई जाएंगी तीन सालों में। 2000 किलोमीटर रेलवे नेटवर्क कवच टेक्नोलॉजी से कवर किया जाएगा इंडिजिनसली रूप से। और सरकार बहुत सारी परियोजनाओं को भी मंजूरी दी है। जैसे एक मैं आपको बताना, बताना चाहूंगा, हरियाणा के पलवल में भी कुछ रेलवे करने जा रही है। एमपी के नीमच से लेकर के रतलाम तक का दोहरीकरण होगा। गुजरात में के राजकोट से कानलूरा तक के बीच का दोहरीकरण होगा। झारखंड के धनबाद से चंद्रपुरा, चंद्रपुरा तक वाले लाइन में जो होगा दोहरीकरण। तो ये नई परियोजनाएं हैं सरकार की। बट ऊपर में जो मैंने बताया गति शक्ति स्कीम के तहत जो कार्गो टर्मिनल बनाए जाएंगे, वंदे भारत के वंदे भारत ट्रेन बनाई जाएंगी और लगभग लगभग 2000 किलोमीटर का जो है रेलवे सुरक्षा नेटवर्क, जो सुरक्षा कवच नेटवर्क बनाया जाएगा वो बनाया जाएगा। और ये परियोजनाओं की मंजूरी है। सबसे बड़ी चीज जो हुई है, one station one product concept को सरकार पॉपुलराइज करने जा रही है, विकसित करने जा रही है और एक अच्छा कदम है। अब वन स्टेशन वन प्रोडक्ट क्या है, जैसे मान लीजिए कि कोई बक्सर से ट्रेन हमारी गुजर रही है और हम लोग के बक्सर का क्या फेमस है, पापड़ी फेमस है। तो पापड़ी को सरकार क्या करे, क्या करेगी, स्टेशनों पर लगाएगी कि भाई ये जो सामान है यहाँ का बहुत फेमस है और उससे सरकार जो है रोजगार का सृजन करेगी और जो है वो लोगों तक पहुंचाएगी। वही सरकार कह रही है कि इस बजट में लेकर के रेलवे, जो रेलवे में बताया गया वन स्टेशन वन प्रोडक्ट, ये बहुत अच्छा कदम है मेरे हिसाब से, ये बहुत अच्छा कदम है जो कि एक बिजनेस सप्लाई का चेन भी बनेगा, मैंने जैसा कि बता दिया आपको। अब देखिए गति शक्ति स्कीम में क्या होगा, augmenting, augmenting road infrastructure pathways to growth, national ropeways development plan as a sustainable alternatives and conventional routes. अब रोपवेज का निर्माण करेगी। अब रोपवेज क्या होता है दोस्तों, आप जानते होंगे बनारस जो है भारत का, भारत का पहला रोपवेज को लेकर के बनाया गया है, जो अब बनारस स्टेशन से लेकर के और गोदावलिया तक जाने का रोपवे का व्यवस्था किया गया है कि याता, यातायात का जो सुगम बनाया जा सके उसके लिए ये बहुत अच्छा कदम है सरकार का, रोपवेज का निर्माण करना, ताकि लोग उसमें ना फंस सके। उस, उसी को लेकर के सरकार आई है और बोल रही है formulation master plan for the expressways, expressways का भी निर्माण होगा और completing 25,000 kilometre national highways in 2022 and 23। सरकार जो है 2022 से 23 तक के दो पच्चीस हजार किलोमीटर का नेशनल हाईवेज बनाने जा रही है। आप सुने होंगे Parvatmala, Parvatmala for the conventional and road in hilly areas. आपने सुना होगा सागरमाला, आपने सुना होगा भारतमाला, अब आप सुन रहे हैं पर्वतमाला। पर्वतमाला क्या है दोस्तों? पर्वतमाला है जितने भी हमारे पर्वतीय क्षेत्र के प्रदेश हैं, जैसे नॉर्थ ईस्ट के रीजन हो गया, मणिपुर हो गया, सिक्किम हो गया, मेघालय हो गया, उत्तराखंड हो गया, इन जगहों पर ट्रिपल पी मॉडल के तहत, अब ट्रिपल पी मॉडल क्या है? पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। आप इन चार हिली एरियाज में जाएंगे आपको वहां टोल नहीं मिलेंगे, वहां पे सरकार जो है अपने इंसेंटिवाइज करके, अपने को इंसेंटिवाइज करके और रोड का निर्माण करती है। उसी क्रम में सरकार अब कह रही है कि नहीं, वहां भी हम निर्माण करेंगे, अब ट्रिपल पी मॉडल से वहां भी रोड बनाए जाएंगे और वहां भी अब आपको टोल देना होगा। सबसे बड़ी बात यह है कि टोल से जो ये आप सोच रहे हैं कि टोल से, तो अब सरकार वहां एक सरकार का अच्छा कदम भी है और कहीं ना कहीं ये देखा जाए कि ट्रिपल पी मॉडल पर अगर ऐसा होगा तो लोगों पर टैक्स इंपोजिशन होगा ही होगा, पैसों का इंपोजिशन होगा ही होगा। वही सरकार करने जा रही है जो ट्रिपल पी मॉडल पे हिली एरियाज में रोड बनाने का काम करने सरकार जा रही है। एक अच्छा कदम है सरकार का कि हिली एरियाज में हमारे रोड का प्रॉब्लम है। फॉर मेंटल हेल्थ काउंसलिंग के अंदर national tele mental health progressive, ये भी एक इसी इसी के में अंडर में इसको भी रखा गया है। अब सबसे बड़ा सवाल दोस्तों, जिस तरह से पूरे बजट में देखेंगे एक क्रिप्टो करेंसी और एक किसान फार्मर्स में मैं सबसे ज्यादा क्षुब्ध हूं सरकार से लेकर के। यहां मैं ना सरकार का यहां पे कोई बड़ाई करने आया हूं ना कोई बुराई करने आया हूं, मैं बजट लेकर के आया और वो बजट में मुझे क्या अच्छा लगा, मुझे क्या खराब लगा, वो मैं आप सभी के सामने रख रहा हूं। बाकी तो सब आप अपना व्यूज बना सकते हैं, अपना व्यूज रख सकते हैं कि आपको कैसा लगा ये बजट।